नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर प्रवीण गुप्ता और आज हम डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट थ्योरम Duality Theorem के बारे में समझेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर Duality Theorem के स्टेटमेंट को समझ लेते हैं। Duality Theorem का जो स्टेटमेंट है वो ये कहता है कि the dual of an algebraic expression can be obtained by interchanging all the OR and AND operator and by replacing 1 by 0 and 0 by 1. इसका मतलब ये है कि किसी भी बूलियन एक्सप्रेशन का हम ड्यूअल निकाल सकते हैं या प्राप्त कर सकते हैं अगर हम एंड तथा और को इंटरचेंज कर दें, यानी कि जहाँ पर एंड है वहाँ पर और कर दें तथा जहाँ पर और है वहाँ पर एंड कर दें। इसके अलावा अगर कहीं पर ज़ीरो है तो उसको वन कर दें तथा वन है तो उसको ज़ीरो कर दें। इन स्टेप्स को यहाँ पर जो ये तीन स्टेप्स हैं यहाँ पर दिखाया हुआ है, steps used in Duality Theorem. तो जो पहली स्टेप है, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, change each AND operator to an OR operator. And को आपको किसमें चेंज करना है? और में। Then the second one is change each OR operator to an AND operator. यहाँ पर कहीं पर भी आपको और ऑपरेटर दिख रहा है तो उसको आप एंड ऑपरेटर में चेंज कर दें। ठीक इसी तरीके से अगर कहीं पर वन दिख रहा है तो उसको ज़ीरो में चेंज कर दें और कहीं पर ज़ीरो दिख रहा है तो उसको वन में चेंज कर दें। तो ये हमारे यहाँ पर स्टेप्स हैं जिसके थ्रू हम किसी भी बूलियन एक्सप्रेशन का ड्यूअल निकाल सकते हैं। ड्यूअल निकालने का एक जो सबसे बड़ा फ़ायदा हमें ये होता है कि हमें एक और एक्सप्रेशन मिल जाता है और ये एक्सप्रेशन भी ट्रू होता है। बूलियन फंक्शंस को मिनिमाइज करने में भी हम ड्यूअल थ्योरम का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि पहले हम एक ऐसा एक्सप्रेशन जो हमें डिफ़िकल्ट लग रहा है उसका, उसको सॉल्व करते हुए अगर हम ड्यूअल थ्योरम अप्लाई करें तो उसका जो सॉल्यूशन आएगा उसको यदि हम वापस से ड्यूअल कर दें तो हमें ओरिजिनल फंक्शन का सिंप्लीफाइड एक्सप्रेशन भी प्राप्त हो सकता है। तो जो मैथमेटिकल फॉर्म है ड्यूअल थ्योरम, थ्योरम की, वो हम यहाँ पर समझ सकते हैं कि किसी भी फंक्शन f जिसमें कि जो वेरिएबल्स हैं वो हैं x one, x two to x n. N variables हैं, वन है, ज़ीरो है, एंड का साइन है और प्लस का साइन है अगर यहाँ पर, तो उसका ड्यूअल एफ ऑफ डी क्या होगा? एफ ऑफ डी उसका होगा x one, x two to x n, यानी कि कोई भी जो वेरिएबल है, वेरिएबल जो टर्म है उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा। यानी एक्स वन टू ओरिजिनल जो हमारा फंक्शन है एक्स वन से एक्स एन वो, और ड्यूअल में जो हमारे वेरिएबल्स हैं अगर वो कॉम्प्लीमेंटेड फॉर्म में भी हैं तो वो एज it is ही रहेंगे। लेकिन कहाँ फ़र्क आएगा कि अगर ओरिजिनल फंक्शन में हमारे पास में अगर वन है तो वो ज़ीरो में चेंज हो जाएगा, अगर ज़ीरो है तो वो वन में चेंज हो जाएगा, तथा एंड ऑपरेशन और ऑपरेशन में चेंज हो जाएगा, तथा और ऑपरेशन एंड ऑपरेशन में चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर हम एक बूलियन एक्सप्रेशन देख रहे हैं जिसकी ये एल एच एस है और ये आर एच एस है। ये एक्सप्रेशन है, इक्वेशन है बूलियन। इसको एल एच एस साइड में भी हम ड्यूअल लेंगे और राइट हैंड साइड में भी हम ड्यूअल लेंगे। तो हम कहेंगे कि जो हमारा नया एक्सप्रेशन आएगा, न्यू एक्सप्रेशन जो हमारा आएगा वो भी ट्रू होगा, यानी कि वो भी एक आइडेंटिटी होगी। तो हम देखते हैं, हमने कहा कि जो वेरिएबल ए है वो एज it is रहेगा। हमने कहा कि जो एंड ऑपरेशन है वो प्लस में चेंज हो जाएगा, और ये जो प्लस का जो साइन है बी और सी के बीच में, यानी जो और ऑपरेशन है वो एंड ऑपरेशन में चेंज हो जाएगा। तो अल्टीमेटली जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड था एक्सप्रेशन का वो हमारा हो गया ए और बी एंड सी। अब ये जो हमारी राइट हैंड साइड है इसको अभी हम ड्यूअल ले लेंगे और देखिए इसमें क्या होगा, जो वेरिएबल्स हैं ए तथा बी ये एज it is रहेंगे, लेकिन जो डॉट का निशान है यानी कि जो एंड ऑपरेशन है वो प्लस के साइन में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि और ऑपरेशन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा ए प्लस बी। अब ये जो प्लस का साइन है इन दोनों एक्सप्रेशंस के बीच में वो हमारा डॉट के साइन में चेंज हो जाएगा, और जो आगे वाला पार्ट है A C as it is रहेंगे, लेकिन जो डॉट का निशान है वो प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से हमें जो नया इक्वेशन मिली है, जो नया बुलियन एक्सप्रेशन मिला है, वो भी ट्रू होगा, और ये होगा ए और B and C is equals to A plus B and A plus C.
ये हम यहाँ पर देख सकते हैं। ये एप्लीकेशन है हमारी ड्यूअल थ्योरम की। अब यहाँ पर हम कुछ और एग्जाम्पल्स को समझ सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, हमने बूलियन लॉज में भी देखा था, उन्हीं को हम यहाँ पर वापस देख रहे हैं कि जो बूलियन लॉज हैं उनकी दो फॉर्म होती हैं जनरली, एक एंड फॉर्म, एक दूसरी और फॉर्म। और बेसिकली मैंने आपको पहले भी बताया था कि एंड फॉर्म तथा और फॉर्म को हम आपस में ड्वेल निकाल कर भी देख सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए का एक वेरिएबल का वन के साथ में अगर हम एंड ऑपरेशन करते हैं तो ए ही आता है। ये हम बहुत आसानी से समझ सकते हैं और इसको हम प्रूव भी कर सकते हैं। अब इसका जो ड्वेल है हमारा यहाँ पर, वो क्योंकि आपने पढ़ा है अभी ड्वेल निकालने के लिए कि जो हमारा वेरिएबल है वो एज it is रहेगा, तो यहाँ पर ए ए ही रहेगा, लेकिन जो डॉट का निशान है वो चेंज होके प्लस का निशान हो जाएगा। तो यहाँ पर ये प्लस का निशान हो गया। जो वन था ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वो जीरो में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से ये जो हमारा नया एक्सप्रेशन और ए ए ही रहेगा, तो ये जो हमारा नया एक्सप्रेशन है वो हो जाएगा A plus zero is equals to A. यानी कि ए का हम एंड ऑपरेशन करें वन के साथ तो हमारा ए आएगा, लेकिन और ऑपरेशन अगर जीरो के साथ हमें करना पड़ेगा तो हमारा ए आएगा। जो हमारा सेकंड यहाँ पर एग्जाम्पल है उसमें हम यहाँ पर देख रहे हैं कि जो हमारी आइडेंटिटी है वो है A dot zero is equals to zero, यानी कि जीरो को किसी के भी साथ, किसी भी वेरिएबल के साथ अगर हम एंड करते हैं तो जो हमारा नेट रिजल्ट है वो ज़ीरो आता है। अब इसका जो ड्वेल है इस एक्सप्रेशन का, वो हम यहाँ पर समझ सकते हैं कि क्या होगा, ए ए ही रहेगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं डॉट का जो निशान है वो प्लस के निशान में कन्वर्ट हो जाएगा और जो जीरो का निशान है वो वन में कन्वर्ट हो जाएगा और यहाँ पर जो जीरो का निशान है वो भी वन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर आपको एक एक्सप्रेशन पता है तो दूसरा एक्सप्रेशन भी आप बहुत आसानी से निकाल सकते हैं, समझ सकते हैं, क्योंकि वो भी ट्रू होगा। तो यहाँ पर ये हो जाएगा ए और one is equals to one, यानी किसी भी वेरिएबल के साथ में वन को और ऑपरेशन करने से वन ही जनरेट होगा। जो नेक्स्ट एक्सप्रेशन है वहाँ पर ए तथा उसका प्राइम के बीच में एंड ऑपरेशन है और वो ज़ीरो आता है। ये आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं। और इसका जो हमारा ड्यूअल एक्सप्रेशन है, यानी कि इसका जब हम ड्यूअल लेंगे तो उस केस में ए ए ही रहेगा, ए प्राइम ए प्राइम ही रहेगा, जो डॉट का निशान है वो प्लस के साइन में कन्वर्ट हो जाएगा और जो जीरो है वो भी वन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से जो हमारा नया एक्सप्रेशन होगा वो होगा A plus A bar is equals to one. जो हमारा अगला एक्सप्रेशन है वो है A dot A is equals to A, यानी कि हम एक वेरिएबल को उसी के साथ में अगर एंड ऑपरेशन करते हैं तो ए जनरेट होता है। अब इसका जो ड्वेल है यहाँ पर केवल और केवल जो है वो डॉट का निशान जो है वो प्लस में कन्वर्ट होगा। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि जो ए है वो ए रहा, ये दूसरा ए भी यहाँ पर ए रहा, तो ये ए प्लस ए भी क्या होगा, ए ही होगा। जो अगला एग्जाम्पल है जो कि कॉम्यूटेटिव लॉ को रिप्रेजेंट करता है, उसमें ए डॉट बी बराबर बी डॉट ए होता है, ये आप समझ सकते, ये आप जानते हैं। और जब हम इस एक्सप्रेशन का यानी left hand side and right hand side both अगर हम यहाँ पर ड्यूअल लेते हैं तो उस केस में ये A plus B is equals to B plus A हो जाता है। ठीक इसी तरीके से हम किसी भी बूलियन एक्सप्रेशन का या किसी भी फंक्शन का जो है वो ड्यूअल निकाल सकते हैं और मिनिमाइजेशन में इसको यूज़ ले सकते हैं। Thanks for watching this video.